दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। HP Adhesive के बारे में बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए, जानना चाहते हैं क्योंकि ये स्टॉक स्प्लिट हो रहा है। यहाँ पे जो सूचना है, जैसे कि 9 नवंबर 2023 को, यानी कि 10 से फेस वैल्यू से इसकी 2 की फेस वैल्यू हो जाएगी। आपके पास जो शेयर्स हैं, जैसे कि एक एग्जांपल से मैं समझाने की कोशिश करूंगा, जैसे यदि आपके पास एक शेयर है, मान लीजिए कि ये एक हज़ार रुपया है, तो मात्र इसके पांच टुकड़े हो जाएंगे, दो दो सौ रुपये के समझ लीजिए किसी ने जो है आपको नोट दे दिए हैं, बट वैल्यू वही है। बाज़ार में एक हज़ार रुपये की कीमत वही है, चाहे दो दो सौ के पाँच नोट्स हों, चाहे एक हज़ार रुपये का एक नोट हो। तो आप समझ गए दस से दो की फेस वैल्यू पे आ रहा है, सिर्फ स्टॉक स्प्लिट हो रहा है, यानी कि स्टॉक प्राइस है नौ नवंबर को, ये इसके पांच टुकड़े हो जाएंगे। जो भी प्राइस रहेगा वहाँ पे रिकॉर्ड किया जाएगा लास्ट ट्रेडिंग डे में, तो उसके पांच टुकड़े हो जाएंगे। अब जान लेते हैं कि इसमें हमें स्प्लिट होने के बाद क्या बेनिफिट हो सकते हैं, प्रमोटर को क्या बेनिफिट हो सकता है, फ्यूचर कैसा है कंपनी का, क्योंकि हम भी इस स्टॉक के बारे में समय-समय पे आपको बताते रहे हैं। तो बिजनेस पे भी एक नज़र डालेंगे और किस प्रकार की इनकी कमाई वगैरह है, आखिरकार क्यों स्प्लिट लाया जाता है, उस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए, HP Adhesive का पहले हम देख लेते हैं जो कुछ बेसिक चीज़ें हैं, जैसे एक साल में रिटर्न इन्होंने सोलह परसेंट के आसपास के दिए हैं, छः महीने में तीस परसेंट के आसपास के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। मार्केट कैप है इसकी आठ सौ अड़सठ करोड़ की, यानी कि मार्केट कैप सेम रहेगी। जो भी भाव अगर बढ़ेगा तो मार्केट कैप यानी कि जो भी शेयर्स हैं उनको आप गुणा कर देंगे स्टॉक प्राइस से, तो मार्केट कैप निकल के आ जाती है। तो ये घटती बढ़ती रहती है प्रतिदिन जैसे जैसे ट्रेड होती है। तो आज की डेट में दिखाई दे रही दस की फेस वैल्यू, बट नौ नवंबर के आसपास आपको जो है दो की फेस वैल्यू लिखी नजर आएगी। और इसकी जो लिस्टिंग हुई थी सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को, यानी कि अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा स्टॉक प्राइस अभी बढ़ा नहीं है, लेकिन फिर भी इसको स्प्लिट कर रहे हैं। इसका कारण ये है, कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को लगता है, प्रमोटर को लगता है, तो अपने स्टॉक को वो स्प्लिट करते हैं, यानी कि उसका विभाजन करते हैं, टुकड़े करते हैं, ताकि बहुत ज़्यादा लोग भी और भी खरीद सकें। इसके लाभ भी हो सकते हैं, इसके नुकसान भी हो सकते हैं। जैसे कि ऑलरेडी अगर किसी के पास बहुत सारे शेयर्स हैं, मान लीजिए किसी के पास सौ शेयर्स हैं और उसके पाँच सौ शेयर्स हो गए, तो उसको लगेगा चलो यार सौ शेयर बेच देते हैं और थोड़ा सा पैसा किसी और स्टॉक में लगा देते हैं, या जो उसके ज़रूरत का होगा, या वो अपने खर्चे पानी के लिए इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन अगर छोटी प्राइस का स्टॉक हो गया और लोगों को लगा कंपनी बढ़िया है, तो हो सकता है कि ज़्यादा ख़रीदारी भी इसमें आ जाए और स्टॉक प्राइस काफ़ी बढ़ भी जाए, तो लाभ भी हो जाता है और हानि भी हो सकती है। एक शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं कह रहा हूँ। लॉन्ग टर्म में आपको शेयर में गिरावट या तेज़ी एक ही कारण से आएगी, अगर इनके फाइनेंशियल्स अच्छे आते रहेंगे लगातार तो नो डाउट स्टॉक प्राइस बढ़ता रहेगा, लेकिन अगर इनकम में उस प्रकार से ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं होगा तो स्टॉक प्राइस उतना ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। तो हम अभी इनकम स्टेटमेंट भी देख लेंगे किस प्रकार के रहे कुछ वर्षों के। तो ये बेसिक कारण है स्टॉक स्प्लिट का कि बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन हो, जो रिटेल निवेशक हैं और भी ज़्यादा ख़रीदारी करें। तो एक प्रमोटर का इंटेंशन ये भी हो सकता है कि हो सकता है उनको कुछ फंड रेस करना चाह रहे हो। जैसे अगर मान लीजिए मेरी कंपनी है और मैं कर्जा नहीं लेना चाहता, देखिए इस कंपनी के पास जो वर्तमान कर्ज है 9 करोड़ के आसपास, तो बहुत ज़्यादा कुछ खास कर्ज नहीं है, जबकि रिजर्व इनके पास 130 करोड़ का दिखाई दे रहा है। तो उसके अगेंस्ट में अगर देखा जाए तो कर्जा वगैरह बहुत कम है। आप देखेंगे इसका जो साल का मुनाफा मुनाफा निकल के आता है, अगर हम ट्रेलिंग बेस पे देखते हैं तो 14 करोड़ के आसपास, तो 9 करोड़ का कर्जा कुछ नहीं है, यानी कि जब चाहें ख़त्म कर सकते हैं। तो क्या हो जाता है कि कर्जा अभी नहीं है और कर्जा लेना भी नहीं चाहते। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इनके पास जो होल्डिंग है 71.35% होल्डिंग है। तो ये कुछ होल्डिंग यहाँ पे निकाल के सोच रहे होंगे कुछ फंड रेस कर लिया जाए। अब इस प्राइस पे निकालेंगे तो इस हिसाब से इनको पैसा मिलेगा, लेकिन हो सकता है कि स्टॉक स्प्लिट होने के बाद इसमें काफ़ी तेज़ी देखी जाए, क्योंकि कभी ये स्टॉक एक समय पे 100 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे ट्रेड हो रहा था। तो हो सकता है प्रमोटर को लगा हो कि यदि हम अपनी कुछ होल्डिंग निकालें, कुछ शेयर्स बेचें तो अच्छे खासे भाव पे बेचें तो हमें और भी ज़्यादा पैसा रेज होगा। तो वो भी एक इंटेंशन हो सकता है कि अच्छी चीज़ भी है कि यदि अगर कर्जा नहीं लेना चाहते हैं और उनके पास कुछ होल्डिंग्स है उसको निकाल के अपने बिजनेस में लगाना चाहते हैं तो वो भी एक अच्छा कारण है। जैसे कि आपने देखा होगा डिक्सन टेक्नोलॉजी है, उनके पास डेट ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर देखेंगे उनकी शेयर होल्डिंग बहुत कम हो गई है और निकाल निकाल के अपनी अलग अलग यूनिट्स बढ़ाते जा रहे हैं, तो बिजनेस में पैसा अपने शेयर होल्डिंग दूसरी तरफ एक नुकसानदेह भी है, लेकिन एक तरफ उनको बेनिफिट भी है कि उनको इंस्टॉलमेंट इंटरेस्ट भरने से अच्छा है कि अपनी कुछ होल्डिंग निकाल के पैसा जुटा लें। तो ये एक कारण भी होगा long term point of view से ये ये चाह रहे हैं, इस प्रकार से स्प्लिट करना चाह रहे हैं। अगर हम प्रमोटर्स के बाद अगर देखते हैं एफ I S कैसे हैं, तो शुरू में जब ये लिस्ट हुई थी तो आप देखेंगे 11.79% एफ I S थे, फिर उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग की, घटते घटते 2022 दिसंबर में बिल्कुल कम हो गए 0.50%। फिर अब देखते हैं तो सितंबर तक के आंकड़ों में जो लेटेस्ट है उसमें अच्छे खासे 2.81% जो है यहाँ पे आपको एफ I S दिखाई दे रहे हैं। इसलिए आपने देखा कि 6 महीने में 30% बढ़ा भी है स्टॉक। और डी I S भी देखें अगर पिछले कई क्वार्टर्स में तो बढ़े हैं, 3.72% हैं। तो इन लोगों ने भी, मतलब इतनी छोटी कंपनी में, 800 करोड़ की कंपनी में इंस्टीट्यूशंस भी हैं, आप समझ के चलिए। और पब्लिक है 22.12% जो कि अच्छे हैं, और नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स हैं 26,757, यानी कि किसी एक दो चार या 10 लोगों के हाथ में नहीं है शेयर्स कि कोई मैनिपुलेट कर सके, बहुत लोगों के पास शेयर्स हैं। कुछ पीयर कंपनीज में अगर देखते हैं कंपटीशन की जो कंपनियां हो गई तो नंबर 1 पे पीडीलाइट अगर देखते हैं तो लीडर है पीडीलाइट, जैसे ही कुछ इनके प्रोडक्ट्स हैं बाकी और कंपनियों के डिफरेंट प्रोडक्ट्स भी हैं, तो ऐसा मान के चलिए। तो अगर देखा जाए शुद्ध रूप से अगर कोई कंपनी से हम तुलना करें, तुलना तो नहीं कर सकते, बहुत छोटी कंपनी है HP Adhesive, बट कहीं ना कहीं पीडीलाइट जैसी कंपनी बनना चाहती है, उस प्रकार के इनके कुछ प्रोडक्ट्स हैं सिमिलर। HP Adhesive अगर देखें, पीडीलाइट का जो पी रेशियो है 86 का है, इसका है 57 का, इसकी मार्केट कैप है 1,20,000 करोड़ के आसपास, इसकी मात्र 900 करोड़ के आसपास मान के चलिए। अब इनकम स्टेटमेंट में अगर हम देखें साल दर साल, देखिए 2020 में, अभी बहुत ज़्यादा दिन की बात नहीं है, 2023 चल रहा है, 2020 में मात्र 85 करोड़ का टोटल सेल्स हुआ करता था। 2021 में हो गया 118 करोड़, 2022 के वित्त वर्ष में हो गया 165 करोड़, 2023 के वित्त वर्ष में हो गया 233 करोड़। अब ट्रेलिंग बेस पे देखते हैं 231 करोड़, ठीक है। इस प्रकार से मुनाफा भी देखते हैं तो 2021 में 10 करोड़, फिर 6 करोड़, फिर 11 करोड़, फिर 14 करोड़, ठीक है। उस हिसाब से जिस प्रकार से कोविड रहा उस हिसाब से बहुत ज़्यादा इनके जो प्रोडक्ट्स हैं इस्तेमाल होते हैं कंस्ट्रक्शन में, घरेलू कार्यों में, तो कोविड की वजह से हो सकता है कि एक दो साल यहाँ पे प्रभावित रहा हो। तो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ अगर तीन वर्षों की देखते हैं 40% जो कि एक अच्छी है। प्रॉफिट ग्रोथ देखते हैं तीन वर्षों की 63% जो कि अच्छी है। रिटर्न ऑन इक्विटी अगर देखते हैं 8% लास्ट ईयर की, लेकिन तीन वर्षों की 12% निकल के आ रही है। लेकिन एक नज़र हम क्वार्टर में देखते हैं तो देखिए यहाँ पे मार्च और जून के मध्य में, सितंबर के अभी नहीं आए हैं, तो सत्तावन करोड़ से बढ़ के हो गया है करीब उनसठ करोड़ सेल्स बढ़ के आई है। और जबकि पिछले वर्ष के क्वार्टर्स देखते हैं तो घट के रही है, इकसठ करोड़ से उनसठ करोड़ हो गई है। तो कहीं ना कहीं चारों क्वार्टर में बढ़ना चाहिए था। तो आप समझ रहे हैं स्लो डाउन चल रहा है विदेशों में भी जहां एक्सपोर्ट करते हैं, और भारतवर्ष में तो खैर कामकाज तो चल ही रहा है। मुनाफा भी देखते हैं, यहाँ पे ईपीएस आप देखिए तो ईपीएस दो रुपये पैंतालीस पैसे नज़र आ रहा है, इस प्रकार से दो रुपये ग्यारह पैसे से बढ़ के, और पिछले वर्ष के क्वार्टर में देखते हैं पचहत्तर पैसे था तो उससे बढ़ के आया है, ठीक है। इस तरीके से अगर हम साल दर साल ईपीएस भी देखते हैं तो यहाँ पे ठीक है, तीन रुपये सत्ताईस पैसे, पाँच रुपये इक्यानवे पैसे, सात रुपये बासठ पैसे। प्रोडक्ट्स अगर आप देखेंगे, सॉल्वेंट सीमेंट्स जो इस्तेमाल होता है, solvent cements is a welding a process by the fusing the CPVC material together, creating one uniformly bonded piece of thermoplastic. यानी प्लास्टिक के प्रोडक्ट्स को फिक्स करने के लिए इनके प्रोडक्ट्स एक अधेसिव ये इस्तेमाल होता है। इपॉक्सी पुट्टी अगर देखते हैं तो compound consist of the two parts, दोनों पार्ट्स को जोड़ने के लिए रेजिन्स एंड हार्डनर को, तो टू इक्वल पार्ट्स को मिलाने के लिए, फिक्स करने के लिए इनके प्रोडक्ट्स इस्तेमाल होते हैं। इस तरीके से कॉन्टैक्ट अधेसिव है। Automotive industry and aerospace industries में इस्तेमाल होते हैं। फुटवियर एंड लेदर गुड्स जो कि फिक्स करने के लिए लेदर वगैरह की सारी चीज़ें में ये प्रोडक्ट इस्तेमाल होता है। सिलिकॉन सीलेंट अगर देखें, यूज्ड क्रिएट वाटर टाइट और air tight seal at the joint between two surface. तो देखेंगे छत पे जैसे सीलेंट वगैरह होता है ताकि नमी ना रहे, पानी ना चुए, आप छत पे, सरफेस पे वहाँ पे जो है सील कर सकते हैं। इस प्रकार के प्रोडक्ट्स बहुत सारे अलग-अलग कार्यों में इस्तेमाल होते हैं। और वाइट ग्लू है, जैसे कि आप देखेंगे used in the wood working projects, बहुत सारी चीज़ें फर्नीचर इन सबको फिक्स करने के लिए, सनमाइका इन सबको फिक्स करने के लिए आते हैं। तो फेविकॉल जैसा ही एक प्रकार का वाइट ग्लू प्रोडक्ट्स इनका हो जाता है। तो ओवरऑल जिस प्रकार के प्रोडक्ट्स हैं, कंज्यूमर भी इस्तेमाल करता है, बड़ी बड़ी हैवी इंडस्ट्रियल में भी इनके जो है इस्तेमाल होते हैं। तो यानी कि आप समझ सकते हैं कि कंपनी बढ़िया है, बट इनको अभी और भी ज़्यादा ग्रोथ करनी होगी। जिस प्रकार के इनके फाइनेंशियल्स हैं तो संतोषजनक तो लग रहे हैं। सेल्स ग्रोथ में अगर आप देखेंगे कंसिस्टेंट सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है, थोड़ा सा यहाँ पे कमजोरी दिख रही है, वो समझ सकते हैं कि इस समय स्लो डाउन चल ही रहा है दुनिया भर में तमाम तरह के झगड़ों वगैरह को लेके भी। बट एक लॉन्ग टर्म के लिए मुझे ऐसा लगता है, स्प्लिट को तो छोड़ दीजिए, स्प्लिट में शॉर्ट टर्म में मुनाफा होगा या फायदा होगा, लेकिन हाँ अगर आप इसको बहुत वर्षों के लिए देख रहे हैं, जैसे तीन साल, पाँच साल, दस साल, तो मुझे लगता है कि कंपनी अच्छा कर सकती है भविष्य में, क्योंकि इनके प्रोडक्ट्स की डिमांड काफ़ी अच्छी खासी बनी रहेगी। तो लॉन्ग टर्म के लिए Stocks जो है आप एक्युमुलेट करते रहें। अब यही होता है कि जिनके पास मान लीजिए सौ क्वांटिटी होगी उनके पाँच सौ शेयर्स हो गए, देखने में खुशी होती है कि चलो भाई बड़े हो गए, और स्टॉक प्राइस ही बढ़ गया तो आपके पैसे की वैल्यू बढ़ जाती है, ओवरऑल portfolio में आपको एक भार नजर आता है। तो कुछ भी हो सकता है। इस समय जो मंदी चल रही है, जिस प्रकार से पहले जो है स्टॉक प्राइस अंधाधुंध भागा करते थे, तो ये एक अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है कि इस पी रेशियो पे आपको मिल रहे हैं। नज़र रखिए अगले क्वार्टर्स किस प्रकार के रहते हैं, अगर अच्छे आते हैं तो ज़रूर इसमें तेज़ी देखने को मिल सकती है। अच्छी बात यह है कि जिस प्रकार से मार्केट कैप है, इसमें हर प्रकार के इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे आप एफ I I ले लें चाहे डी I I's ले लें, तो हर प्रकार के जो है निवेशक भी हैं, तो इस वजह से भी कंपनी काफ़ी बढ़िया नज़र आ रही है। फिर भी दोस्तों कोई भी स्टॉक लेने से पहले ज़रूर अपने वित्तीय सलाहकार से आप मशवरा करें। इस स्टॉक के बारे में, इस कंपनी के बारे में यदि और कुछ भी जानकारी आप शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में उसका उल्लेख करें। Thank you for watching this video friends.